हेलो दोस्तों, मैं हूँ रुकू और आप सभी का स्वागत है मेरी चैनल cook with rukku में। आज हम बनाने जा रहे हैं caramel kheer की रेसिपी। इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो रेगुलर खीर की तरह ही होते हैं, लेकिन इसको बनाने का तरीका अलग होता है और ये बहुत ही tasty बनके तैयार होती है। तो चलिए फटाफट से आज की इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चावल को सोक कर लेंगे। यहाँ पर मैंने 3 टेबलस्पून चावल ली है। इस तरह से छोटे वाले चावल लिए हैं जो आसानी से पक जाए। इसे हम वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद हम इसमें पानी डाल देंगे और इसे हम सोक करने के लिए छोड़ देंगे 20 मिनट के लिए। 20 मिनट चावल को सोक करने के बाद अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक मिक्सी जार लिया है, इसमें हम चावल को डाल देंगे और हम चावल को इस तरह से ग्राइंड करेंगे कि ये ब्रोकन राइस की तरह दिखे। ज़्यादा फाइन पेस्ट हम इसका नहीं बनाएंगे। इस तरह से हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने आधा लीटर दूध लिया है और इसे मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है। इसमें हम बॉईल आने देंगे। यहाँ पर गैस की फ्लेम को लो मीडियम रखना है और इस तरह से बीच बीच में चला लेंगे। यहाँ पर दूध में बॉईल आ चुका है। अब हमने जो ग्राइंड की है उस राइस को हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक इसमें हमारी जो चावल है वो अच्छी तरह से पक जाए और ये थिक हो जाए, दूध रिड्यूस हो जाए, तब तक हम इसे पका लेंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। एक पैन को हम गरम कर लेंगे और इसमें घी डाल देंगे। यहाँ पर मैंने देसी घी का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो बटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और कुछ बादाम और काजू को मैंने इस तरह से कट कर लिया है। हम इसमें से डाल देंगे और इसे रोस्ट कर लेंगे। 1 टेबलस्पून किशमिश ली है, इसे भी हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। अब हम शुगर को caramelized कर लेंगे। यहाँ पर मैंने 6 टेबलस्पून शुगर ली है और गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे इस तरह से चलाते रहेंगे। हमें कंटिन्यूसली इसे चलाते रहना है। अगर हम इसे चलाना छोड़ देंगे तो ये नीचे से चिपकने लगेगा और इसका जो टेस्ट है वो ख़राब होने लगेगा। इसलिए हमें इसे लगातार चलाते रहना है इस तरह से, जब तक ये अच्छी तरह से मेल्ट ना हो जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो शुगर है वो मेल्ट हो चुकी है और इस तरह से इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। यहाँ पर मैंने 1/4 कप गर्म पानी का इस्तेमाल किया है। हम इस तरह से इसमें डाल देंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे इस तरह से।
यहाँ पर हमारा कैरमल सिरप बनके बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर जो हमारी चावल है वो अच्छी तरह से पक चुकी है, हमारा दूध भी रिड्यूस हो चुका है और हमारी जो खीर है वो थिक भी हो चुकी है। अब हम इसमें रोस्ट किए हुए काजू और बादाम डाल देंगे। हाफ टेबल स्पून इलायची का पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। और जो हमारा कैरमल सिरप है उसे भी हम इसमें डाल देंगे इस तरह से और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं इसमें बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया है और इसका टेस्ट भी बहुत बढ़ गया है इस कैरमल सिरप की वजह से। अब हम इसे 5 से 7 मिनट के लिए पका लेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती है और आप आगे भी हमारी रेसिपीज़ को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल cook with rukku को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर ले ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और हमारी खीर जो है वो अच्छी तरह से गाढ़ी हो चुकी है और बहुत ही tasty बनी है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो आप भी इस tasty और easy caramel kheer की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.